सो हेलो hip hop के दीवानों, कैसे हो भाइयों आप सब? आज शुरू करते हैं raftaar से। सो भाई डेफिनेटली raftaar कुछ ना कुछ तो लाने वाले हैं। एक दो दिन पहले raftaar ने कुछ ऐसी स्टोरी शेयर करी थी कि we about to eat good. Then पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था raftaar ने एक और स्टोरी शेयर करी थी। खैर उसके बाद raftaar ने एक फोटो शेयर करी है अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पे। थोड़ा ध्यान से देखोगे तो स्टूडियो में कोई है, शायद raftaar ही है, एंड लिखा है D and D do not disturb. So काम तो किसी चीज पे चल रहा है और भाई raftaar इतने सारे हिंट्स दे ही रहे हैं। तो ट्विटर पे एक पोस्टर लीक होने लगा krsna x raftaar collab EP का, जो कि पूरी तरह फेक है। बाकी देखते हैं आगे कब तक आता है कुछ। खैर नेक्स्ट अपडेट Badshah की तरफ से। सो Badshah की एल्बम का पहला ट्रैक Daaku ट्वेंटी सेकंड को आ रहा है, जिसका फिलहाल टीजर आउट हो चुका है। और भाई टीजर एकदम सच में मूवी का टीजर लग रहा है। मैं थोड़ा सा दिखाता हूँ आपको, बताना जरा कैसा लगा तुम्हें। बढ़ते हैं आगे तो करण औजला एंड divine ने अपनी एल्बम के साथ हिस्ट्री क्रिएट कर दी है by becoming first Indian artist जिनके सारे ही सॉन्ग्स एप्पल music की टॉप फिफ्टी के अंदर हैं। So huge congrats to both of them. बढ़ते हैं आगे तो यूट्यूबर फिंग ने अपनी रिसेंट लाइव स्ट्रीम पे नेजी के बारे में कुछ ऐसा कहा।
एक वो साला नेजी और पागल हो गया है वो। नेजी अब रैपर नहीं रहा भाई, वो राखी सावंत बन चुका है इस पॉइंट पे। उसको वो मेरे को लग रहा है वो सोच रहा है कि मैं हर जगह जाके बकवास पेलूंगा, ठीक है, पॉपुलैरिटी गेन होगी और फिर मैं ना कुछ गाना फाट सा गाना रिलीज कर दूंगा और लोग सारे पागल हो जाएंगे, ओ वाह क्या गाना निकाला। ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। मेरे तुम्हें पता है मेरी रील्स की फीड में कितने नेजी की क्लिप्स आती हैं, टॉकिंग रैंडम शिट। मेरा दिमाग घूम जाता है कि भाई ये हो क्या रहा है।
बढ़ते हैं आगे तो mc stan अभी एक दो दिन पहले एयरपोर्ट पे स्पॉट हुए थे, जहां स्टैन कह रहे थे कि वो कैमरा शाय हैं, तो किसी ने उनको थोड़ा ट्रोल करते हुए एक वीडियो बनाई।
कैमरा शाय है तो एल्बम सॉन्ग्स में गाली तो खूब देता है रे तू बाबा, इतना गाली कैसे।
एंड इस पे mc stan की कॉम्पिटिटर रह चुकी अर्चना ने कमेंट करा है लाफिंग इमोजी के साथ। खैर कुछ क्विक अपडेट्स, तो GAUSH का एक ट्रैक आउट हुआ है, याद नहीं। इसके अलावा बेला की तरफ से ट्रैक आ रहा है ट्वेंटी फिफ्थ को, हार्ट ऑफ स्टील। तो बस यार इतना ही था, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.